हेलो फ्रेंड्स, मैं doctor Sangita Mathur, associate professor political science, LBS government college, Kotputli. आज बीए पार्ट फ़र्स्ट के स्टूडेंट्स को राजनीति विज्ञान के मूल आधार में व्यवहारवादी उपागम पढ़ाऊँगी। इससे पहले हमने व्यवहारवादी उपागम के अंतर्गत व्यवहारवाद के बारे में ये देखना चाहा कि व्यवहारवादी उपागम का विकास कैसे हुआ, व्यवहारवाद क्या है, व्यवहारवाद के उदय के कारण क्या हैं, व्यवहारवाद के लक्षण या मूल मान्यताएँ क्या हैं। आज हम डेविड ईस्टन द्वारा प्रतिपादित व्यवहारवाद के प्रमुख आयाम देखना चाहेंगे। व्यवहारवादी उपागम परंपरागत राजनीति शास्त्र की राज्य संबंधी औपचारिक, कानूनी एवं दार्शनिक सीमाओं को स्वीकार नहीं करता। ये हमने अपने पूर्व के वीडियोस में भी देखा है। यह अपने आनुभविक एवं सैद्धांतिक विश्लेषण की इकाई व्यक्तियों और समूहों के व्यवहार को मानता है। व्यवहारवादी उपागम के अनुसार ये ज़्यादा महत्वपूर्ण नहीं है कि उसे कैसा होना चाहिए। मूल्यों का महत्व हो सकता है, किंतु व्यवहारवादी आदर्शों तथा आनुभविक तथ्यों में अंतर करते हैं। राजनीति का अध्ययन करते समय मानव के आचरण का अध्ययन राजनीतिक संस्थाओं के औपचारिक ढांचे के अध्ययन से अधिक महत्वपूर्ण है, क्योंकि हमारी अध्ययन की इकाई क्या है, मानव है। इसलिए राजनीतिक विश्लेषण में व्यक्तिनिष्ठ मूल्यों तथा कल्पनाओं का कोई महत्व नहीं होता है। <clears throat> यहाँ पर हम डेविड ईस्टन ने जो व्यवहारवादी अपने उपागम में उद्देश्य या विग्रह या विशेषताओं को निर्धारित किया है वो हम देखना चाहेंगे। डेविड ईस्टन के व्यवहारवाद के कुछ अभिग्रह और उद्देश्य उन्होंने निर्धारित किए हैं, जिन्हें उसने एक ऐसी बौद्धिक आधारशिला का नाम दिया है जिसके आधार पर इस समस्त आंदोलन का भवन खड़ा किया जा सकता है। वह इस प्रकार है। पहला, नियमितताएं, यानी व्यवहारवादी मानते हैं कि राजनीतिक व्यवहार के सामान्य सिद्धांतों को खोजा जा सकता है। राजनीतिक व्यवहार में कुछ ऐसी प्रवृत्तियां पाई जाती हैं जो बार-बार उभर कर सामने आती हैं, <clears throat> जिनके संबंध में इस प्रकार के निष्कर्ष निकाले जा सकते हैं जिनके आधार पर राजनीतिक घटनाओं को समझा जा सकता है तथा उनके संबंध में भविष्यवाणी की जा सकती है। क्योंकि जो भी व्यवहार मनुष्य का बार-बार होता है उसको अगर हम ढंग से अध्ययन करें तो उससे हमें निष्कर्ष की प्राप्ति हो सकती है। ये मानते हैं कि व्यवहारवाद की नियमितताओं के आधार पर निकाले गए निष्कर्षों के प्रकाश में राजनीतिक घटनाओं को अधिक आसानी से समझा जा सकता है और उनके संबंध में भविष्यवाणी की जा सकती है। राजनीति विज्ञान इस प्रकार अंतोगत्वा एक ऐसा विज्ञान का रूप ले सकता है जिसमें विश्लेषण और भविष्यवाणी दोनों की ही क्षमता हो। दूसरी आधारशिला के तौर पर डेविड ईस्टन जो हमारे पास बिंदु रखते हैं वो है सत्यापन, वेरिफिकेशन।
व्यवहारवादी मानते हैं कि मानवीय व्यवहार के संबंध में उपलब्ध ज्ञान को अनुभव आदि मानकों के आधार पर सत्यापित किया जा सकता है। वस्तुतः सत्यापन विधि वैज्ञानिकता का आधार है। इसके अंतर्गत संग्रहित जानकारी का सत्यापन किया जाता है। व्यवहारवादी अध्ययन में आवश्यक होता है कि मानव व्यवहार के संबंध में एकत्रित सामग्री को अवसर आने पर पुनः जांचा जाए और उसकी पुष्टि की जाए। इस प्रक्रिया को या इस क्रिया को सत्यापन कहते हैं। तीसरे आधारशिला, बौद्धिक आधारशिला के तौर पर हम तकनीक, टेक्निक्स को ले सकते हैं। व्यवहारवादी शोध सामग्री का संग्रह करने और उनकी व्याख्या करने में सही ढंग से तकनीकों के प्रयोग को बहुत अधिक महत्व देते हैं। उन्होंने उन्होंने उनके अनुसार शोध कार्यों में ऐसे उपकरणों और प्रविधियों का प्रयोग करना चाहिए जिनके आधार पर सुसंगत, विश्वसनीय और प्रेक्षण योग्य सामग्री की जुटाई जा सके। शोधकर्ता को अपनी शोध पद्धतियों के संबंध में सतर्क और आलोचनात्मक बने रहने की दृष्टि से उन्होंने प्रभाव प्रश्नावली, प्रतिदर्श सर्वेक्षण, गणितीय प्रतिरूप, अनुरूपण और परिष्कृत उपकरण, उपकरणों के प्रयोग पर महत्व दिया है, बल दिया है, सुझाव दिया है। चौथे पॉइंट के तौर पर हम परिमाणीकरण को ले सकते हैं और व्यवहारवादियों के अनुसार उपलब्ध सामग्री तथा तथ्यों में स्पष्टता एवं निश्चितता लाने के लिए परिमापन एवं परिमाणीकरण किया जाना चाहिए। उनके अनुसार आधार सामग्री की छानबीन के लिए अस्पष्ट गुणात्मक निर्णयों के स्थान पर जब तक परिमापन और अन्य कठोर पद्धतियों का सहारा नहीं लिया जाता, तब तक राजनीतिक जीवन के सुनिश्चित और सही ज्ञान को प्राप्त करना असंभव होता है। इस कारण आवश्यक है कि अन्य सामाजिक ज्ञानों के समान ही राजनीति विज्ञान में भी शोध की आधार सामग्री का परिमाणीकरण किया जाए और सभी निष्कर्ष परिमाणात्मक आधार पर सामग्री पर ही निर्धारित हो। यानी जो अपना शोध है उसमें क्वांटिटी होनी चाहिए, क्वालिटी, क्वांटिटी, क्वांटिफिकेशन हमें करना है। नेक्स्ट हम मूल्य को ले सकते हैं। व्यवहारवादियों के अनुसार नैतिक मूल्यांकन तथा तथ्यात्मक व्याख्या में अंतर है। मूल्यों तथा तथ्यों को पृथक रखा जाना चाहिए। लोकतंत्र, समानता और स्वतंत्रता अपने आप में बहुत ऊँचे मूल्य हो सकते हैं, परंतु उनकी सत्यता एवं असत्यता को वैज्ञानिक ढंग से सिद्ध नहीं किया जा सकता। वैज्ञानिक विश्लेषण के लिए उस सीमा तक मूल्यों को दृष्टि में रखा जा सकता है जिस सीमा तक वे राजनीतिक व्यवहार का विनिश्चय करते हैं, किंतु अनुसंधानकर्ता के लिए स्वयं के व्यक्तिगत मूल्यों से दूर रहकर ही किसी समस्या का अध्ययन करना समीचीन है। दूसरे शब्दों में हम इसको देखना चाहें तो व्यवहारवादियों के अनुसार राजनीति का वैज्ञानिक अध्ययन आनुभाविक प्रणालियों के माध्यम से किए जाने के कारण नैतिक प्रश्नों से उसका कोई संबंध नहीं रह जाता। नेक्स्ट पॉइंट के तौर पर हम ले सकते हैं क्रमबद्धीकरण, सिस्टमेटाइजेशन। व्यवहारवादी मानते हैं कि शोध कार्य क्रमबद्ध अथवा व्यवस्थित होना चाहिए। प्रत्येक शोध कार्य को सिद्धांत से संबद्ध किया जाना चाहिए। शोध यदि सिद्धांत से अनुप्राणित है तो वह महत्वहीन हो सकती है।
और सिद्धांत यदि आधार सामग्री से समर्थित नहीं है तो वह निरर्थक हो सकता है। संक्षेप में सिद्धांत से स्वतंत्र एकत्रित किए गए तथ्य निरर्थक हैं। नेक्स्ट पॉइंट हम लेंगे विशुद्ध विज्ञान का। व्यवहारवादी विशुद्ध विधान की दृष्टि से विचार करते हैं। वे इस बात से सहमत हैं कि सिद्धांत के बोध से वास्तविक जीवन की समस्याओं को समझा जा सकता है। सिद्धांत और व्यवहार से उसका प्रयोग वैज्ञानिक उद्यम का अंग है। तथापि वे शुद्ध अनुसंधान पर बहुत अधिक ज़ोर देते हैं। यदि उसका प्रयोग विशिष्ट और न्यूनतम सामाजिक समस्याओं में संभव न भी हो तो भी उन्हें इसमें आपत्ति नहीं होगी। अंतिम पॉइंट के तौर पर हम ले सकते हैं समग्रता। व्यवहारवादी मानते हैं कि मानव व्यवहार का अध्ययन खंडों में नहीं किया जा सकता। मानव व्यवहार में बुनियादी एकता पाई जाती है और इसी कारण समाज विज्ञान के विभिन्न विषय एक दूसरे से निकट हैं। अगर हम इसको थोड़ा और देखना चाहें तो कह सकते हैं कि व्यवहारवादियों के अनुसार मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है। यद्यपि उसकी सामाजिक, राजनीतिक, आर्थिक, सांस्कृतिक और अन्य प्रकार की गतिविधियों के बीच सीमा रेखाएँ खींचने का प्रयत्न किया जाता है, तथापि इनमें से कोई भी गतिविधि ऐसी नहीं है जिसमें संपूर्ण जीवन के व्यापक परिप्रेक्ष्य में रखे बिना रखे बिना ठीक से समझा जा सके। इस कारण किसी भी राजनीतिक घटना के अध्ययन के लिए आवश्यक है कि हम समाज में होने वाली आर्थिक, सांस्कृतिक और अन्य घटनाओं को अच्छी तरह से समझ सकें। यदि राजनीतिक मनुष्य को आर्थिक, सामाजिक अथवा सांस्कृतिक मनुष्य से विच्छिन्न करके देखने और समझने का प्रयास किया गया तो उसके राजनीतिक व्यवहार के यथार्थ स्वरूप को पहचान पाना संभव नहीं हो सकेगा। संक्षेप में व्यवहारवादी अंतःशास्त्रीय दृष्टिकोण के समर्थक हैं, यानी सभी समाज विज्ञानों को साथ में लेकर हमें चलना होगा। इसके पश्चात हम डेविड ईस्टन की व्यवहारवाद की आधारशिलाओं के पश्चात अगर हम और आगे बढ़ें तो हम व्यवहारवाद की आलोचना के बारे में देखना चाहेंगे। और उसमें आप लोग सभी जानते हैं कि कुछ बिंदु जो हैं वो ऐसे हैं जो व्यवहारवाद की दुर्बलताओं को इंगित करते हैं और शायद यही कारण है कि व्यवहारवाद फिर से हमारे सामने उत्तर व्यवहारवाद के रूप में आया है, जिसे भी डेविड ईस्टन ने ही हमारे समक्ष रखने का प्रयास किया है। आलोचना के तौर पर हम सबसे पहले कह सकते हैं कि एक असाहित्यिक भाषा का इसके अंतर्गत प्रयोग किया गया है। यह अत्यधिक शब्दाडंबरों से जुड़ा हुआ है। प्राविधिक तकनीकों पर अत्यधिक बल दिया गया है, जो कि हमारे विज्ञान में संभव नहीं है। मूल्य निरपेक्षता का आग्रह यहाँ किया गया है और ऐसी स्थिति में हमारे समक्ष ये व्यवस्था उत्पन्न होती है कि व्यवहारवादी मूल्य निरपेक्षता में विश्वास करते हैं, वे निष्पक्ष तटस्थ रहना चाहते हैं, वे नैतिक आदर्शों आदर्शों को कुछ नहीं मानते हैं, उनका विश्वास तथ्यों में अधिक है, वे इसमें विश्वास करते हैं कि क्या हो रहा है, क्या होना चाहिए, वे इसको नहीं मानते। इसलिए यहाँ पर हम कहेंगे कि मूल्य निरपेक्षता का जो आग्रह है वो भी हमारे समक्ष एक आलोचनात्मक स्थिति को स्पष्ट करता है। लोकतांत्रिक मूल्य व्यवस्थाओं के प्रतिकूल हमें व्यवहारवाद दिखाई देता है।
अनुभववादी धारणा इसकी एकांगी प्रतीत होती है। बंद समाजों के अध्ययन के लिए अनुपयुक्त है, क्योंकि यहाँ पर व्यवहारवाद अध्ययन एवं शोध हेतु जिन तकनीकों को अपनाया जाता है उनका प्रयोग बंद समाजों में संभव नहीं हो सकता है। इसी तरीके से अत्यधिक खर्चीली पद्धति है और राजनीतिक व्यवहार का मापन हम कर नहीं सकते हैं, असंभव हमें दिखाई पड़ता है। अन्य पद्धतियों के महत्व को ये नकारता है, वो भी संभव नहीं है। और सूक्ष्म अध्ययन के निष्कर्षों को बेहतर स्तर पर लागू करने की समस्या यहाँ पर हमें मूलतः दिखाई देती है। परंतु यहाँ पर अगर हम ये कहें कि व्यवहारवाद के केवल आलोचना का ही एक आ, हमारे समक्ष स्थिति को स्पष्ट करता है, ऐसा नहीं है। व्यवहारवाद का जो योगदान है या उसका जो राजनीति विज्ञान में महत्व है उसको भी कम नहीं आंका जा सकता है। और यहाँ पर डेविड ईस्टन ने ही कहा है कि व्यवहारवादी उपागम संपूर्ण समाज विज्ञानों में विश्लेषणात्मक एवं व्याख्यात्मक सिद्धांत के प्रारंभ का सूचक है। संक्षेप में अगर हम देखें तो हम कह सकते हैं कि व्यवहारवाद के योगदान को हम जिस रूप में समझ सकते हैं वो अपने आप में बहुत विस्तृत हो सकता है या विस्तृत है। जैसे व्यवहारवादी क्रांति ने राजनीति विज्ञान के लक्ष्य, स्वरूप, विषय क्षेत्र, पद्धति विज्ञान आदि सभी को बदल दिया और हम अपने आप को एक विज्ञान के स्तर पर लाने का प्रयास कर रहे हैं। सोच हमारी डेवलप हो चुकी है। दूसरा हम कह सकते हैं कि इसने राजनीति में केवल सुधार ही नहीं, उसका पुनर्निर्माण किया है तथा राजनीति विज्ञान को नए मूल्य, नई भाषा, नई पद्धतियाँ और नवीन दिशाएँ प्रदान की हैं। इसी तरीके से हम कह सकते हैं कि व्यवहारवादियों ने राजनीति वैज्ञानिकों के दृष्टिकोण को व्यापक बनाया है। अभी हम राजवैज्ञानिकों ने केवल मूल्य तथा आदर्शों को ही महत्व प्रदान किया था। व्यवहारवाद ने राजनीति विज्ञान को यथार्थ के धरातल पर लाकर खड़ा कर दिया। उससे इस बात पर, उसने इस बात पर जोर दिया कि राजवैज्ञानिकों का संबंध क्या है से है, न कि क्या होना चाहिए से। और अगर हम देखना चाहें तो हम ये भी कह सकते हैं कि व्यवहारवाद ने अपने वैज्ञानिक अनुभववाद के माध्यम से नई प्रविधियाँ एवं मापन के नए साधन विकसित किए हैं। इस प्रकार संक्षेप में व्यवहारवाद के प्रमुख उपहार वैज्ञानिक विधियाँ, व्यवहारवादी दृष्टिकोण एवं मूल्य निरपेक्षवाद राजनीति शास्त्र द्वारा आत्मसात कर लिए गए हैं। नव राजनीति शास्त्र के निर्माण में व्यवहारवाद की भूमिका उल्लेखनीय है। और इस तरीके से हम कह सकते हैं कि व्यवहारवाद अपने आप में एक महत्वपूर्ण स्थिति को हमारे समक्ष रखता है। धन्यवाद।